2024 के लिए तैयारी शुरू हो चुकी है और विशेष तौर पर हिंदी पट्टी यानी नॉर्दर्न इंडिया में। यहाँ पर बीजेपी बहुत ताकतवर है। कई तो राज्य ऐसे हैं जहाँ बीजेपी ने पूरी की पूरी सभी सीटें जीत ली। क्या विपक्ष में कोई ऐसे ताकतवर नेता हैं या उनका इतना जनाधार है कि बीजेपी का रथ रोक पाएं?
समीकरण पर चुनाव लड़े जाते हैं, जिसके साथ कहीं पर मुस्लिम यादव हैं, कहीं पर दलित का मामला है, कहीं ओबीसी और जनरल को लेके चुनाव लड़ते हैं। ये अलग अलग फैक्टर पार्टियों के साथ हैं। बीजेपी को एक फ़ायदा ये मिला कि उसने लगभग हर जाति में सेंधमारी कर ली और ओबीसी का पूरा वोट उसने मोदी के नाम पर ले लिया। अब आप UTTAR PRADESH में अगर नज़र डालें तो 80 लोकसभा सीटें सरकार तय करती हैं केंद्र की, लेकिन जो दल हैं वो कमज़ोर होते जा रहे हैं। विधानसभा में कांग्रेस के पास दो है, मायावती के पास एक है, तो लोकसभा में कितना ये जीत लेंगे। अब एक बात आती है कि समाजवादी पार्टी यहाँ अकेले है, वो लड़ तो सकती है, लड़ती लड़ी भी जीती भी, लेकिन उसके पास बीजेपी से मुकाबला करने वाला संगठन नहीं है। संगठन को और उसको मजबूत करना पड़ेगा, उसके नेता को और मेहनत करनी पड़ेगी और निकलना पड़ेगा। ये दो चीज़ें अभी समाजवादी पार्टी को करना है। उत्तर भारत में एक आस नीतीश कुमार के रूप में विपक्ष के सामने आई, लेकिन विपक्ष के नेताओं को एक साथ ला पाना ये बड़ा कठिन काम है। तराजू में मेढक के तौलने की तरह एक रखोगे तब तक दूसरा कूद जाएगा, क्योंकि सबके अपने अपने सोच है और सबकी महत्वाकांक्षा है। आप देखिए कि आज मायावती की पार्टी में कोई बड़ा नेता नहीं बचा जनाधार वाला। मायावती लोकसभा में दस सीटें हैं उनके पास। अब वो जब अगर अकेले लड़ने जाएंगी, अगर किसी के साथ गठबंधन करें तो बात अलग है, अन्यथा उनके पास कोई बड़ा चेहरा UTTAR PRADESH में सतीश चंद्र मिश्रा को अगर आप छोड़ दीजिए तो सब चले गए, आधा ज़्यादा भाजपा ने ले लिया, जो बचा खुचा था समाजवादी पार्टी ने ले लिया। कांग्रेस के पास क्या बचा? बीजेपी कांग्रेस के लिए ऑपरेशन लोटस चला रही है और कांग्रेस में ऑपरेशन लोटपोट चल रहा है कि वो जैसे वो बुलाए नहीं उससे पहले लौटने के तैयार हैं। तो ये बड़ा स्थिति कांग्रेस की UTTAR PRADESH में शून्यता की ओर है। अच्छा, वो राष्ट्रीय पार्टी है, उनके पास अहंकार इतना है कि अगर किसी से गठबंधन करेंगे तो कहेंगे हम 25 सीट 50 सीट से नीचे लड़ेंगे नहीं। वोट पूछो कहाँ से है, वोट में जमानत बचेगी कि नहीं, इस पर कोई बात नहीं है, जवाब नहीं है। परिणाम जब बताता है तो अलग हो जाते हैं, उस पर कोई समीक्षा नहीं होती।
ये जो राजभर है, मौर्या है, ये जो छोटे छोटे दल हैं, ये सब बीजेपी को नहीं दिन भर कोसते, ये आपस में विपक्ष में लड़ते हैं। तो बीजेपी को ये कहाँ से रोक लेंगे लोग? देखिए, यूपी की सियासत में मुसलमान एक बचा था जो बीजेपी को वोट नहीं देता था। बीजेपी पहले ओबीसी को वोट लिया, जनरल का लेती थी, बनिया, ठाकुर, पंडित, लाला सब इकट्ठा किया। फिर अब वो आ गई कि भाई कुछ यादव और कुछ मुसलमान भी तोड़ो। अब वो भी उत्तर भारत में उसका अभियान चल रहा है, यूपी में खास तौर से चल रहा है। लेकिन बातें अंतर्राष्ट्रीय स्तर की होती है हमारे यहाँ, होनी भी चाहिए, क्योंकि कोई कहता है भाई कि खरीद फरोख्त चल रही, कोई कहता है कि अर्थव्यवस्था है, कोई कहता है रुपया गिर गया।
जी।
वैसे हर आदमी ये जानता है कि जितना रुपया की चर्चा है इतना तो जितना रुपया गिरा शायद झुमका भी बरेली वाला न गिरा होगा जितना बार बार गिर रहा है। लेकिन एक चीज है कि समाजवादी पार्टी अधिवेशन करने जा रही है, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष तो नहीं बदल सकती, कम से कम प्रदेश अध्यक्ष बदल दे, किसी पंडित को बना दे, किसी ब्राह्मण को अध्यक्ष बना दे जो सवर्ण जातियों को जोड़े, कुछ एक लीडरशिप तैयार करे, कुछ चीजें तो करनी पड़ेंगी, तभी आप मुकाबला कर पाएंगे बीजेपी से। वैसे विपक्षी एकता की जब बात आती है ब्रजेश जी, तो CBI, ED और IT ये सब किस दिन के लिए रखी गई हैं?
हाँ, ये बड़ी मुसीबत है ये लोग।
हाँ, ये मिलने नहीं देंगे। हाथ मिलाओगे रात के अंधेरे में तो सवेरे पकड़ लेंगे, जाओगे कहाँ? अच्छा, सब किसी का घुटना डूबा है, किसी का नाक तक गले तक डूबा है, डूबे तो सब हैं कुछ ना कुछ, तो अपनी जान बचाएं तो समस्या इस बात की है।
जी।
लेकिन हमारे देश में अब CBI, ED, इनकम टैक्स के बाद नेताओं की एक डर और सताने लगा। जो दागी है वो डरते हैं कहीं कि CBI, ED के बाद कहीं बीजेपी चीता ना छोड़ दे उनके पीछे, इतना चीता ले आई है, उससे भी डरने लगे हैं नेता। तो अब जब चुनाव करीब आएगा तो गौ माता के लिए आंदोलन भी होगा, तमाम सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी इस प्रदेश में।
जी।
लेकिन सियासत का एक फंडा है कि जो लोग आपको रेस में जीत कर नहीं हरा सकते वो आपको तोड़कर हराना चाहते हैं, और अगर जनता का समर्थन हो तो ये आसान हो जाता है काम। बहरहाल एक साहित्यकार ने लिखा है, ब्रजेश जी सुनिएगा, रफ़ीक सदानी अदम गोंडवी साहब का कि जब सौ में सत्तर आदमी नासाद हैं तो दिल पर हाथ रखकर कहिए क्या देश आज़ाद है। और कोठियों से मुल्क के मयार को मत आंकिए, असली हिंदुस्तान तो फुटपाथ पर आबाद है। और बन के एक हादसा बाजार में आ जाएगा और जो नहीं होगा वो अखबार में आ जाएगा। और चोर उचक्कों की कुछ तो कदर करो, न जाने कब कौन सरकार में आ जाएगा।
बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सीधे रुख करता हूँ भारतीय जनता।